नमस्कार, आज मैं आपसे इस टाइम इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा वायरल हुए DALGONA coffee की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बिल्कुल ही परफेक्ट एंड एक्सपेरिमेंटेड मेजरमेंट के साथ कि हमें कितना इंस्टेंट कॉफ़ी में कितना शुगर ऐड करना चाहिए कि पीने पर ये कॉफ़ी बहुत ज़्यादा कड़वा भी ना लगे और बहुत ज़्यादा मीठा भी ना लगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए इस वायरल कॉफ़ी की रेसिपी शुरू करते हैं। और आज ये कॉफ़ी हम दो तरीके से बनाएंगे, एक हॉट कॉफ़ी बनाएंगे और एक कोल्ड कॉफ़ी बनाएंगे। रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरीके से बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए। ऐसा करने से आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स हमेशा मिलते रहेंगे। अब सबसे पहले हम कोई भी एक टेबल स्पून चुन लेंगे और उसी से हम कॉफ़ी, चीनी और पानी का मेजरमेंट करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर ऐड कर रही हूँ और उसी टेबल स्पून से हम चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक टेबल स्पून कॉफ़ी के लिए मैं तीन टेबल स्पून चीनी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे हमने दो टेबल स्पून कॉफ़ी ऐड किया है, तो टोटल में मैं छः टेबल स्पून चीनी ऐड करूँगी। और उसी टेबल स्पून से हम दो टेबल स्पून पानी भी ऐड करेंगे। जितना कॉफ़ी लेंगे उतने ही टेबल स्पून पानी भी ऐड करेंगे। और अब इसको हम विस्क करेंगे, तो आप किसी हैंड विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो उसका इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करने से ये बहुत ही जल्दी सिर्फ तीन मिनट में बिल्कुल क्रीमी सा इसका टेक्सचर आ जाएगा। लेकिन चिंता वाली कोई भी बात नहीं है, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड विस्कर से इसको बीट करिएगा, दस मिनट में बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर आपको मिल जाएगा। हमें इसको चीनी डिज़ोल्व होने तक, बिल्कुल क्रीमी सा टेक्सचर आने तक और प्रॉपर पीक्स मिलने तक बीट करना है। हमने घड़ी देखकर इसको सिर्फ तीन मिनट के लिए बीट किया है और तीन मिनट में आप देख सकते हैं कि बिल्कुल क्रीमी सा टेक्सचर मिल चुका है और बहुत ही अच्छे पीक्स आए हैं। तो ये रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम कॉफ़ी को असेंबल करते हैं।
हमने इसको इकट्ठा कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये स्पून से भी काफ़ी अच्छे तरीके से पोर हो रहा है। आप चाहें तो डायरेक्टली स्पून से भी ग्लास में ऐड कर सकते हैं, बट इस वीडियो में हम थोड़ा सा स्टाइलिश तरीके से इसको ऐड करेंगे ग्लास में। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक पाइपिंग बैग लिया है। पाइपिंग बैग के आगे का नोज़ल आप किसी भी शेप का लगा सकते हैं उसमें। तो अब हम एक ग्लास लेंगे और उसमें पाइपिंग बैग को सेट कर देंगे ताकि इसमें अच्छा खासा स्पेस बन जाए। और अब ये जो फ्लफ़ी सा कॉफ़ी और चीनी का मिक्सचर है उसको हम पाइपिंग बैग में ऐड कर देंगे। मिक्सचर को हमने पाइपिंग बैग में फिल कर दिया है। हमने पाइपिंग बैग में इसको फिल कर दिया है। तो चलिए अब हम अपने DALGONA coffee को भी असेंबल कर लेते हैं। अब हम एक कोई भी ग्लास ले लेंगे जिसमें भी हम सारी चीज़ें असेंबल करना चाहते हो। तो उसमें हम सबसे पहले कुछ आइस क्यूब्स ऐड करेंगे और आइस क्यूब्स के बाद चिल्ड मिल्क ऐड करेंगे। ग्लास को हम पूरा नहीं फिल करेंगे मिल्क से, इसमें हम थोड़ा सा स्पेस बचा देंगे। तो यहाँ पे हमने थ्री फोर्थ ग्लास फिल किया है। अब जो हमने पाइपिंग बैग में इंस्टेंट कॉफ़ी चीनी का फ्लफ़ी मिक्सचर ऐड किया था उसको हम मिल्क के ऊपर ऐड कर देंगे। आप चाहें तो डायरेक्टली स्पून से भी ऐड कर सकते हैं, ये टोटली आपके प्रेफरेंस के ऊपर है। और अगर आप भी पाइपिंग बैग से इस तरीके से ऐड करना चाहते हैं तो आप किसी भी शेप का नोज़ल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लीजिए, हमारा कोल्ड DALGONA coffee सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम एक दूसरे ग्लास में हॉट DALGONA coffee भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो हॉट DALGONA coffee बनाने के लिए हमें बस सिंपली बिल्कुल हॉट मिल्क ग्लास में ऐड कर देना है। अगर आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस मिल्क में एक्स्ट्रा शुगर ऐड कर सकते हैं, बट स्टार्टिंग में जब मैंने आपको इंस्टेंट कॉफ़ी और शुगर का फ्लफ़ी मिक्सचर बनाने का जो मेजरमेंट बताया है तो उसमें हमने इतना सफिशिएंट शुगर ऐड किया है कि अगर आपका टेस्ट नॉर्मल मीठा है तो आपको एक्स्ट्रा शुगर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। But finally the taste should be our priority. तो अगर आपको महसूस हो तो आप एक्स्ट्रा शुगर इस मिल्क में ऐड कर सकते हैं ये फ्लफ़ी कॉफ़ी ऐड करने से पहले। तो अब हम इस फ्लफ़ी कॉफ़ी को ऐड करेंगे मिल्क के ऊपर।
तो लीजिए, ये हॉट DALGONA coffee भी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको सर्व करने से पहले हम थोड़े चोको चिप्स से इसको गार्निश कर देते हैं, जिससे इसका लुक और अच्छा और अट्रैक्टिव हो जाए, बट ये टोटली ऑप्शनल है। तो लीजिए, ये hot and cold dalgona coffee पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इस वीडियो में बताए गए इंस्टेंट कॉफ़ी और शुगर के मेजरमेंट से इस फ्लफ़ी कॉफ़ी को बनाइएगा। होपफुली आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.